नीम का थाना जिले के खेतड़ी में 28 दिसंबर को सीएम भजनलाल शर्मा और डिप्टी सीएम दिया कुमारी खेतड़ी के राम कुमार पुरा गाउं की चबुत्रा की धारी में शहीद राम कुमार गोर्जर की पुनेतिती पर आयोजित होने वाले किसान सम्मिलन में शिरकत कर देंगे सीएम भजनलाल शर्मा वा डिप्टी सीएम दिया कुमारी के दोरे को लेकर खेतड़ी के राम कुमार पुरा पंचायत की चबुत्रा की धारी इस्थित कारिकरम इस्थल पर तैयारियां की जा रही हैं खेतड़ी विधायक धरमपाल गुर्जर ने किसान सम्मिलन के सभा इस्थल हैली पैड पारकिंग सहित अन्य जगों का निरिक्षन किया इसके लावा मुख्यमंद्री के दोरे को लेकर अधिकारियों के साथ वार्ता कर किसान सम्मिलन को लेकर आवशक दिशा निर्देश दिये विधायक धरमपाल गुर्जर ने कहा कि खेतली के लिए यह सौभागी की बात है कि मुख्यमंद्री पहली बार खेतली आ रही है निश्य थी खेतली के विकास को नए पांक लगेंगे शुरगी राम किमार जी मेरे पता जी की पुले थी थी पे हमेशें एक वी साल किसान सम्मिलन कायोजी निकिया जाता है लेकर इस बार विशेश रूप से हमारे प्रदेश के मुख्या माननिय मुख्यमंद्री बदानलाल जी का आधमन है वो पदार रहे हैं उसके विशेश त्यारी यहां पर चल रहा है रोड का काम चल रहा है पार्किंग युरुस्ताइं दिनमें जगय कर्वाने का काम चल रहा है और ये बड़े हर्स का विश्य है कि पहली बार युख्यमंत्री बनने के बाद बदनलाल जी हमारे खेतरी में उनके साथ में सबा होने जा रही है ये खेतरी वाश्यों के लिए भी और व्यक्तिकत मेरे परिवार के लिए भी बहुत हर्स का विश्य है कि एक किसान के बेटे जिसने चोरी दकेती अन्यायत के अचार के खिलाब लड़ते हुए अपने परान दिये थे पाउन वर्स पहले उनका साधत को सलाम करने के लिए साधत को नमन करने के लिए साधत को मान देने के लिए परदेश के मुख्यां बजनलाल जी हमारे यहां पता कर दो बारे